नमस्कार, Andaman tourism channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा कि 4 से 5 दिन का टूर प्रोग्राम कैसे करें। आपके पोर्ट ब्लेयर हवाई अड्डे पर आने के बाद आप अपना सामान लेने के बाद यदि आप हवाई अड्डे से बाहर जाते हैं तो आपको अपना ब्लिंक कार्ड दिखाई देगा। उसके बाद ड्राइवर आपको कार में होटल ले जाएगा। होटल में जाने के बाद आप होटल चेक इन प्रक्रिया को पूरा करते हैं। 5 दिन 4 रात का प्रोग्राम इस प्रकार रहेगा। पहले दिन का टूर प्रोग्राम इस प्रकार रहेगा। पहले दिन का प्रोग्राम में हम देखेंगे cellular jail, Corbyn Cove beach और फिर हम साउंड एंड लाइट शो देखेंगे सेलुलर जेल में। तो चलिए बिना देर किए टूर स्टार्ट करते हैं। सेलुलर जेल, जिसे काला पानी के नाम से भी जाना जाता है, भारत के Andaman और निकोबार द्वीप समूह में एक औपनिवेशिक जेल थी। जेल का उपयोग ब्रिटिश सरकार द्वारा राजनीतिक कैदियों को दूरस्थ द्वीप समूह में निर्वासित करने के उद्देश्य से किया जाता था। सबसे पहले सेलुलर जेल के म्यूजियम को देखते हैं। इस म्यूजियम में स्वतंत्रता सेनानी के फोटो और प्रदर्शनी गैलरी, आर्ट गैलरी और स्वतंत्रता आंदोलन पर एक पुस्तकालय है। यह स्थान निश्चित रूप से आपकी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की यादें वापस लाएगा। इसके बाद चलते हैं फांसी घर की ओर। रिकॉर्ड बताते हैं कि लगभग 80,000 भारतीयों को 1860 से लगभग 80 वर्षों की अवधि में Andaman भेजा गया था। उनमें से हजारों को गोली मार दी गई, फांसी पर लटका दिया गया या मौत के घाट उतार दिया गया।
चलिए अब हम जानते हैं सेलुलर जेल कैसे बनाया गया था और ऐसा क्यों बनाया गया। जेल का निर्माण स्थानीय पत्थरों से किया गया था जिसे कैदियों द्वारा पास के एक पहाड़ से निकाला गया था। भारत की आज़ादी के संघर्ष के दौरान बटुकेश्वर दत्त और वीर सावरकर जैसे कई उल्लेखनीय असंतुष्टों को यहां कैद किया गया था। कालापानी जेल के निर्माण के लिए कैदियों द्वारा बनाई गई लगभग 20,000 क्यूबिक फीट स्थानीय पत्थरों और 30 लाख ईंटों का उपयोग किया गया था।
इस जगह की वास्तुकला पैनोप्टिकॉन मॉडल पर आधारित थी। ग्रीक पौराणिक कथाओं में पैनोप्टीज 100 आंखों वाला एक विशालकाय व्यक्ति था और एक बहुत ही उत्पादक चौकीदार के रूप में जाना जाता था। इमारत में 7 पंख और केंद्र में एक टावर था जिसका उपयोग गार्ड द्वारा कैदी पर नजर रखने के लिए किया जाता था। चूंकि एक चौकीदार के लिए एक बार में सभी कक्षों का निरीक्षण करना असंभव था, यह तथ्य कि कैदी यह नहीं जान सकते कि उन्हें कब देखा जा रहा है, इसका मतलब यह था कि सभी कैदियों को लगेगा कि उन्हें हर समय देखा जा रहा है। टावर से पंख सीधी रेखाओं में निकलते हैं। सेलुलर जेल नाम अपने अर्थ एकांत जेल के लिए सही है, क्योंकि किसी भी तरह का संचार असंभव था और यहाँ भी मना किया गया था। यह जेल रॉस द्वीप के ऐतिहासिक ब्रिटिश मुख्यालय के दृश्य के साथ बनाई गई है। सेलुलर जेल के प्रसिद्ध कैदी। सेलुलर जेल के अधिकांश कैदी स्वतंत्रता सेनानी थे। सेलुलर जेल कैदियों की सूची में दीवान सिंह कालापानी, फजल ए हक खैराबादी, योगेंद्र शुक्ला, बटुकेश्वर दत्त, मौलाना अहमदुल्ला, मूव अब्दुल रहीम सादिकपुरी, मौलवी लियाकत अली, बाबार। इस जेल के फांसी में कई स्वतंत्रता सेनानियों की मृत्यु हो गई। महावीर सिंह, जो भगत सिंह के अनुयायी थे, मोहित मोइत्रा और मोहन किशोर नमदास कुछ स्वतंत्रता सेनानी थे जिनकी मृत्यु यहाँ हुई थी। जबकि कई लोगों ने भागने की कोशिश की और पकड़े गए। वीर सावरकर ने सेलुलर जेल से प्रसिद्ध भागने की योजना बनाई थी, लेकिन जेल अधिकारियों द्वारा मुख्य भूमि भारत के लिए एक जहाज पर चढ़ते समय पकड़ा गया था। चलिए सेलुलर जेल के बाद अब कार्बन्स कोव बीच चलते हैं। कॉबिन का कोव समुद्र तट पोर्ट ब्लेयर शहर से 6 किलोमीटर दूर नारियल ताड़ के किनारे वाला समुद्र तट तैराकी और धूप सेंकने के लिए आदर्श है। यहाँ hotel, restaurant, bar, changing room, adventure water sports जैसी सुविधाएं उपलब्ध हैं। कार्बिन कोव बीच में parasailing, speed boat ride, banana ride और भी बहुत सारे वाटर स्पोर्ट्स देखने को मिलेगा आपको। कोर्बिन कब बीच देखने के बाद हम फिर से सेलुलर जेल के तरफ लौटेंगे साउंड एंड लाइट शो देखने के लिए। Light and sound show cellular jail में स्वतंत्रता सेनानियों के जीवन का एक नाटकीय प्रतिनिधित्व है। लाइट एंड साउंड शो में कैदियों की कठिनाइयों और संघर्षों को दिखाने की कोशिश की गई है। यह शो बहुत ही आकर्षक कमेंट्री के साथ रंगीन रोशनी का एक तमाशा है। साउंड एंड लाइट शो देखने के बाद आज का टूर समाप्त होता है। ड्राइवर आपको होटल छोड़ेगा। होटल जाने का बाद कल का क्या प्रोग्राम होगा और कितने बजे निकलना होगा, सारा जानकारी ड्राइवर आपको दे देगा। चलिए दूसरा दिन का टूर प्रोग्राम कैसे होगा देखते हैं। दूसरा दिन का टूर रॉस और नॉर्थ बे आइलैंड होगा। नॉर्थ बे आइलैंड को कोरल्स आइलैंड के नाम से भी जाना जाता है।
आज नाश्ते के बाद हम रॉस द्वीप की यात्रा करते हैं। जब अंग्रेजों का आधिकारिक आधार शिविर और इन द्वीपों की राजधानी द्वीप वर्तमान में भारतीय नौसेना के अधीन है। यह अब पुराने दिनों के विनाश के रूप में खड़ा है। पुराने डिजाइन व्यवहारिक रूप से कचरे में है। यह द्वीप हिरणों की सौहार्दपूर्ण दौड़ और समृद्ध हरी भरी चहलकदमी के लिए जाना जाता है। नॉर्थ बे पानी के प्रेमी तैराकी की सराहना कर सकते हैं या कोरल को बहुत करीब से देखने के अवसर के साथ अपने उथले पानी में एक ग्लास बेस नाव की सवारी प्रत्यक्ष किस्त पर वैकल्पिक ले सकते हैं। नॉर्थ बे में कई तरह के वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि scuba diving, under water sea walk, parasailing, snorkelling, glass boat ride, glass bottom boat ride, banana ride, सोफे राइड और भी विभिन्न तरह के एक्टिविटीज यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। नॉर्थ बे आइलैंड कोरल्स के लिए प्रसिद्ध है, इसीलिए 20 रुपा में इस आइलैंड का फोटो दिया हुआ है। नॉर्थ बे आइलैंड के बाद आप वापस हो जाएंगे उसी बोट से जिस बोट में आप गए थे। नॉर्थ बे आइलैंड से वापस आने के बाद आपको होटल छोड़ दिया जाएगा। ड्राइवर आपको कल का टूर के बारे में बता देगा। havelock के लिए क्रूज ज़्यादातर सुबह के टाइम पे ही होता है और सुबह जाने से ही आप अपना टूर अच्छे तरीके से पूरा कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए havelock का टूर स्टार्ट करते हैं। सुबह जल्दी उठना और 8 बजे क्रूज के लिए कैब सुबह 6:30 बजे पिकअप करेगी और 7 o'clock port Blair jetty पर ड्रॉप कर देगी।
चलिए havelock जाने वाले क्रूज़ के बारे में जानते हैं और कौन सा क्रूज़ अच्छा है havelock जाने के लिए। सबसे पहले हम मक्रिज के बारे में जानते हैं। माक्रूज Andaman का पहला प्राइवेट क्रूज़ है। माक्रूज को havelock के लिए 2003 में स्टार्ट किया गया था। माक्रूज जब Andaman में आया था तो इस क्रूज़ का नाम बहुत फेमस हो गया था, जो कि अभी भी कम नहीं होता है। इसीलिए कोई भी टूरिस्ट Andaman में घूमने जाना चाहता है, सबसे पहले कहते हैं कि मुझे माक्रूज में havelock जाना है। कहते हैं न, जो नाम फेमस हो जाता है लोग उसके पीछे ही जाते हैं, फिर उससे अच्छा क्रूज हो या न हो। माक्रूज का टोटल कैपेसिटी 280 पैसेंजर का है। माक्रूज में दो डेक है जिसमें तीन कैटेगरी के सीट्स होते हैं। पहला प्रीमियम कैटेगरी होती है जिसका रेट 1585 होगा। दूसरा डीलक्स कैटेगरी होती है जिसका रेट 2230 होगा। तीसरा रॉयल कैटेगरी होती है जिसका रेट 4602 होगा। प्रीमियम कैटेगरी के सीट्स 208 है, डीलक्स कैटेगरी के सीट्स 64 है और रॉयल कैटेगरी के 8 सीट्स है। माक्रूज havelock जाने के लिए 1 घंटा 40 मिनट्स लेता है।
चलिए अभी हम नेक्स्ट क्रूज के बारे में जानते हैं। नेक्स्ट क्रूज का नाम आशी क्रूज है। आशी क्रूज Andaman में 2 साल पहले लॉन्च हुआ है। आशी क्रूज माक्रूज के तुलना में माक्रूज से अच्छा है क्योंकि आशी क्रूज माक्रूज से नया है और सीट कैपेसिटी भी ज़्यादा है। आशी में एंटरटेनमेंट भी होता है। क्रूज में लाइव ऑर्केस्ट्रा सिंगिंग भी मौजूद है। आशी क्रूज का सीट 300 कैपेसिटी है और रेट भी सेम है माक्रूज के रेट की तरह। आशी भी सेम टाइम लेती है havelock जाने के लिए। इसका सीट भी अच्छा है। माक्रूज के तुलना में आशी क्रूज में स्पेस भी ज़्यादा है। कुल मिलके माक्रूज के तुलना में आशी एक अच्छा ऑप्शन है। havelock जाने के लिए माक्रूज, आशी के तरह और भी 3 क्रूज है जिसका नाम नौतिका, मैजेस्टिक और ग्रीन ओशियन सेवैस है। हम सारे क्रूज के बारे में दूसरे वीडियो में जानेंगे। अगर मैं सारे क्रूज के बारे में बताऊंगा तो वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए हम आगे बढ़ते हैं। चलते हैं टूर प्रोग्राम के तरफ।
सुबह जल्दी उठना और 8 बजे क्रूज के लिए कैब सुबह 6:30 बजे पिकअप करेगी और 7 o'clock port Blair jetty पर ड्रॉप कर देगी। havelock के लिए क्रूज नौकायन एक अच्छे मौसम के दिन 1 घंटा 30 मिनट लेती है। सुबह 9:45 बजे तक havelock पहुंच जाएगी। निजी ड्राइवर के साथ एसी कैब आपको havelock जेटी से पिकअप करेगी और आपको संबंधित होटल में छोड़ देगी। चेक इन करने के बाद कुछ देर आराम करें। दोपहर के भोजन के बाद राधानगर बीच जाने के लिए कार पिकअप करेगा। राधानगर बीच एशिया का 7वां सबसे अच्छा बीच है, जिसे टाइम्स द्वारा रेटिंग दिया गया है और यह दुनिया का 25वां सबसे अच्छा बीच है। राधानगर बीच पर सूर्यास्त द्वीपों में सर्वश्रेष्ठ में से एक है। सूर्यास्त के बाद होटल वापस आएं और आराम करें। फोर्थ डे एलिफेंट बीच का टूर होगा। एलिफेंट बीच देखने के बाद आप पोर्ट ब्लेयर के लिए शाम को रिटर्न हो जाएंगे। चलिए एलिफेंट बीच का टूर स्टार्ट करते हैं। नाश्ते के बाद सबसे यादगार यात्रा शुरू करें। नाव एलिफेंट बीच से केवल 45 मिनट की दूरी पर स्नॉकलर शांत नीले क्रिस्टल स्पष्ट उथले पानी प्रदान करता है और शुरुआती स्नॉकलर के लिए एक आदर्श स्थान है।
नाव ठीक समुद्र तट तक जाती है। इसके अलावा एलिफेंट बीच पर लेटकर आराम करने के लिए सिर्फ दिन बिताने के लिए एक शानदार जगह। यहाँ की चट्टान लगभग 1 मीटर की गहराई पर तट के बहुत करीब से शुरू होती है। बड़ी चट्टान ज्यादातर कठोर प्रवाल से बनी होती है और इसमें समुद्री जीवन प्रचुर मात्रा में होता है। हाथी समुद्र तट के दौरे के पूरा होने पर शाम को वापस पोर्ट ब्लेयर आ जाएंगे। रात भर होटल में आराम करेंगे। फिफ्थ डे एयरपोर्ट ड्रॉप कर दिया जाएगा। आपका टूर आज खत्म होता है। धन्यवाद। अगर आपको मेरा टूर प्रोग्राम और मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहले पहुंचे। अगर आप Andaman का टूर बुक करना चाहते हैं तो आयुष टूर्स एंड ट्रेवल्स से कांटेक्ट करें। Ayush tours and travels Andaman का लोकल ट्रैवल एजेंसी है। यहाँ पे full tour packages, car booking, bike booking, cruise ticketing और अन्य सर्विसेज उपलब्ध है। कांटेक्ट डिटेल स्क्रीन पे दिया गया है। फिर से एक बार धन्यवाद मेरा वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो।